दूसरे मंत्री तता में बहे तता पक्षबाद, अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविरान गीदी के अनुसर नया करूँगा मैं मैं महिंद जिस्ञालिया इसमत की सबत लेता हूँ कि जो विश्य रास्तान राज्जी के मंत्री के रूप में तक शुरुक से संसूइ या प्रकट नहीं करूँगा बागी दौरा से विधाया के महिंद जीत सिंग मालविया जैनल जातिक शेत्र विकास सब मंत्री रह चुके हैं और एक बार फिर से वो मंत्री बनाये हैं बागी दौरा उनका विधान सबक्षित्र है जहां से जीत्ते आए हैं और यह बताया जाता है कि वाशूग यहलोत के खेमे से हैं बासवाडा से सांसद्री राच्ट प्रकट नहींद्री जीत सिंग मालविया और यह जो नारेबासी है इसमें गुडबासी भी देखने को मिलेगी अगले विधायक आगे हैं शबत ग्रहन के लिए मैं मैं रामलाल जाट इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं वीधी द्वारा स्तापित भारत के सविधान के प्रती सची सरदा और निश्टा रखूँगा मैं भारत की पर्भुता और अखंडता अक्षुन रखूँगा मैं राजस्तान राज्ये के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का सरदापुरों का और सुद अंत्र करन्ड से निर्वहन करूँगा सबी परकार के लोगों के प्रती स्विधान और विदी के अनुसार नियाई करूँगा मैं राजस्तान राज्ये के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जब की ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों के समयक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपैक्सित हो मैं परत्यक्स अथवा एपरत्यक्स रूप से सहसंचुत या परकट नहीं करूँगा रामलाल जाड भी पूर्व मंत्री हैं और वरिष्ट नेता हैं विवादों में भी कई बार रहे हैं रामलाल जाड और इसमें कई ऐसे मंत्री हैं जिनका विवादों से भी नाता रहा है एक महिला तहसीलदार को फोन पर धमकाने अभद्रता करने का भी इन पर आरूप लग चुका है कॉंग्रेस के बड़े नीता माने जाते हैं पूर्व मंत्री राजस्थान क्या है च्री मही जोशी एक और बड़े नीता महेश जोशी मैं महेश जोशी इश्वर की शपत लेता हूँ कि मैं विदि द्वारा इस्ताथिक भारत के सम्विधान के पती सच्ची शद्धा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अक्षुन रखूँगा मैं राजस्थान राजे के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का शद्धा पूर्वक और शुद्ध अंतह करण से निर्भेन करूँगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या दिवेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के परते सम्विधान और पिदी के अनुसार नियाए करूँगा मैं महेश जोशी इश्वर की शबत लेता हूँ कि जो विशह राजस्थान राजे के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अफ़ा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्तिया व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतवियों के समयक निर्वेन के लिए ऐसा करना पेक्षित हो मैं प्रत्रक्ष अफ़ा अप्रत्रक्ष रूप से संसुचित या पकट नहीं करूँग डॉक्टर महेश जूशी हवा महल विधान सभा से चुनकर आये हैं चरण स्वर्ष मुख्यमंद्री अशोग गहलूत का उन्होंने किया पेशे से डॉक्टर हैं और एक बड़े नेता माने जाते हैं डॉक्टर महेश जूशी और अशोग गहलूत का विश्वास भी है चीफ विप राजस्तान विथान सभा मजब्मदारी निफा चुके हैं डॉक्टर महेश जूशी और ये वो विधायक हैं जो अशोग गहलूत के नस्दीकी माने जाते हैं तब्टर महेज जोशी को भी